Hello friends, welcome back to my channel. ये इस ड्रामे की हिंदी एक्सप्लेनेशन का Part-2 है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लियो बहुत ज्यादा खुश होती है। लियो उसकी फोटो ले रहा था, तभी गुई आ जाता है। लियो बोलती है मैं कैसी लग रही हूँ, पर गुई तो उसे एक चाटा लगा देता है। ग्रैंडपा बोलते हैं आज तुम्हारी शादी है, तुम ये क्या कर रहे हो? गुई बोलता है मुझे लियो से शादी नहीं करनी है। वो बाहर आता है, तभी उसे कोई मारने वाला था, लेकिन यू बीच में आ जाती है। ये सारा प्लान उसी का था। यू बोलती है मैं तुम्हें देखने आई थी, पर अच्छा हुआ तुम ठीक हो, और बेहोश हो जाती है। गोई को हॉस्पिटल में पता चलता है कि यू प्रेग्नेंट है। उसे लगा था ये उसका बच्चा होगा। यहाँ लियो की रो रो कर बुरी हालत हो जाती है। तभी लियो को मिसेस फाई के असिस्टेंट का मैसेज आता है, तुम ही जियांग फैमिली की बेटी हो। असिस्टेंट लियो का वेट कर रहा था, तभी उसे कोई मार देता है। वो बोलता है ये सब यू ने जानकर किया है। लियो रोते हुए बोलती है मैं अपनी मोम की मौत का बदला लेकर रहूंगी। यहाँ पर गुई तो देवदास बनकर बैठा था, तभी लियो आती है। सियांग फैमिली की असली बेटी मैं हूँ, यू नहीं। मैंने कुछ भी नहीं किया है, ये सब यू का प्लान था। लियो बोलता है अच्छा तो जियांग फैमिली ने तुम्हें एक्सेप्ट क्यों नहीं किया? तुम अभी भी झूठ बोल रही हो ना? कोई बोलता है मेरा बच्चा मर गया, ये भी तुमने किया है ना? लियो बोलती है मैंने कुछ भी नहीं किया है, यू ने मुझे बताने से मना किया था। गुई बोलता है उस रात मेरी ड्रिंक में किसी ने कुछ मिला दिया था, मैं यू के साथ था। लियो बोलती है उस दिन मैं थी तुम्हारे साथ, यू नहीं थी, वो झूठ बोल रही है। गोई बोलता अब तो तुम ज्यादा ही बकवास कर रही हो, अब तुम यहाँ आ गई हो तो रिग्रेट मत करना, और उसके साथ इंटीमेट हो जाता है। मॉर्निंग में वो उसे बोलता है दोबारा मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना, यहाँ से चली जाओ। लियो ग्रैंडपा के पास आती है। गोई मेरा यकीन नहीं कर रहा, मैंने कुछ भी नहीं किया है। ग्रैंडपा बोलते हैं मैं गोई को समझा दूंगा। गोई यू के पास आता है। यू बोलती है पहले मैंने अपनी मोम को खो दिया, अब मैं तुम्हें नहीं खोना चाहती, मुझे माफ कर देना। मुझे लगा अगर बेबी के बारे में तुम्हें पता चलेगा तो लियो की शादी नहीं होगी, वो मेरी बेस्ट फ्रेंड है ना। वही बोलता हमारी फैमिली के बीच में जो मैरिज कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, मुझे लगता है अब वो प्रॉमिस पूरा करने का टाइम आ चुका है। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? यू तो खुश हो जाती है बिल्कुल। तभी ग्रैंडपा आते हैं। मैं इस शादी के खिलाफ हूँ, तुम भूल गए तुम ऑलरेडी शादीशुदा हो, ऐसे कैसे किसी भी लड़की के साथ तुम दूसरी शादी कर सकते हो? कोई बोलता है पर लियो ने ही सब किया है, इवन मेरी कंपनी के सीक्रेट भी उसने ही बाहर रिवील किए हैं। वो मुझसे प्यार नहीं करती, एक नंबर की चालाक लड़की है। ग्रैंडपा बोलते मुझे पता है कौन चालाक है, मैं तुम्हारी तरह बेवकूफ नहीं हूँ। यू को तो गुस्सा आ रहा था। ग्रैंडपा को पता चलता है लियो ही जियांग फैमिली की रियल बेटी है। ली बोलता है अब हमें गुई से बात करनी चाहिए। ग्रैंडपा बोलते हैं नहीं, इतने एविडेंस काफी नहीं है।
मैनेजर डॉक्टर के पास आता है जिसने डीएनए टेस्ट को बदल दिया था। मैनेजर बोलता है, गुई के ग्रैंडपा को पता चल गया है तुम्हारे बारे में, वो इन्वेस्टिगेशन करवा रहे हैं, अगर कोई तुम्हारे पास आए तो कुछ भी मत बताना। डॉक्टर बोलता है तो बदले में मुझे क्या मिलेगा? मैनेजर पूछता है क्या चाहिए तुम्हें? डॉक्टर बोलता है एक अच्छी पोस्ट, मुझे हॉस्पिटल में टॉप पोजीशन चाहिए, मेरी वजह से तुम लोग रिच बन गए हो तो मुझे भी तो कुछ मिलना चाहिए ना। मैनेजर बोलता है ठीक है मैं यू से बात करूंगा। डॉक्टर बोलता है इतना ही नहीं, मुझे यू भी चाहिए। मैनेजर बोलता है ये क्या बके जा रहे हो? डॉक्टर उसे रियल डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट दिखाता है, अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो तुम्हारे लिए ठीक नहीं होगा। You manager से मिलने आती है, तभी डॉक्टर उसे पीछे से हग कर लेता है। यू बोलती है ये क्या कर रहे हो? डॉक्टर बोलता है तुम्हारे सारे राज मुझे पता है। और दोनों नाइट स्पेंड कर लेते हैं। You hospital में रो रही होती है, अब मैं तुम्हारे लायक नहीं हूँ। कोई बोलता है ऐसे मत बोलो। वो अंकल से मिलता है, यू के साथ किसने ऐसा किया? अंकल सारा नाम लियो पर डाल देते हैं। वो यू को बर्बाद करना चाहती है, पता नहीं अब मेरी बेटी से कौन शादी करेगा। यू के अंकल भी मस्त एक्टिंग कर रहे होते हैं। वो लियो के पास आकर उसे चाटा लगा देता है। लियो बोलती है पागल हो गए हो क्या? कोई लियो को हॉस्पिटल में लेकर आता है, तुमने यू के साथ बहुत गलत किया है। लियो बोलती हाँ सब मैंने ही तो किया है, मैं इसे नफरत करती हूँ ना, इसीलिए सब कर रही हूँ। गुई उसे एक और चाटा लगा देता है। यू को ब्लड की जरूरत थी, तुम्हें ब्लड देना होगा। लियो मना करती है पर गुई बात नहीं सुनता। गुई एक प्रोजेक्ट के लिए बाहर में आता है, वो बंदा प्रोजेक्ट के लिए हाँ कर देता है पर बोलता है मुझे कुछ और भी चाहिए। गुई समझ जाता है। गुई लियो को उस बंदे के पास भेज देता है, तुमने यू के साथ भी तो ऐसा ही किया था ना। वो लियो को छोड़कर चला जाता है। बाद में वापस आता है पर रूम में लियो नहीं थी। वो ढूंढने लग जाता है, तभी लियो आती है। लियो बोलती है तुम्हें देर हो गई आने में। कोई तो भड़कने लग जाता है, तुम इतनी बेशर्म कैसे हो सकती हो? लियो बोलती है तुम ही तो मुझे उस बंदे के साथ रूम में छोड़कर गए थे, तो मैं बुरी कैसे हुई? असिस्टेंट गुई के पास आकर बोलता है वो बंदा तो हॉस्पिटल में है। मैनेजर you के पास आकर बोलता है प्रॉपर्टी मेरे नाम कब करोगी? यू बोलती है मेरे नाम नहीं हुई, तुम्हारे नाम कैसे करूं? मैंने तुम्हारे लिए इतना सब कुछ किया है, तुम्हें मुझ पर दया नहीं आती है क्या? लेकिन मैनेजर को तो प्रॉपर्टी की पड़ी थी। यू ये बात समझ जाती है और बोलती है पर गुई का भी डिवोर्स नहीं हुआ है। मैनेजर बोलता है मैं कुछ करता हूँ। गुई यू के साथ बाहर होती है। यू उसे बोलती है देखो तुम्हारा डिवोर्स भी नहीं हुआ है, फिर भी लियो ली के साथ है। घर आता है, ग्रैंडपा बोलते हैं तुम यू के साथ अब नहीं रहोगे। कोई बोलता है पर वो लियो से बेटर है। ग्रैंडपा गुस्सा करने लग जाते हैं। लियो बोलती है मैंने कुछ भी नहीं किया है, तुम्हें मुझ पर यकीन क्यों नहीं हो रहा है? कोई बोलता है मुझे अच्छे से पता है तुम ली के साथ हो। तभी उसे हॉस्पिटल से कॉल आता है। कोई हॉस्पिटल में आता है। यू अपना ड्रामा शुरू कर देती है, तुम मुझसे शादी नहीं करोगे तो मैं जी कर क्या करूंगी। कोई उसे रोकता है। यू बोलती है पता नहीं मैंने उस लियो का क्या बिगाड़ा है, जब देखो मुझे परेशान करती रहती है। तभी लियो भी वहां टपक पड़ती है। यू तो नौटंकी करने लग जाती है जैसे उसे लियो से बहुत ज्यादा डर लगता है।
गुई बोलता है जाओ यहाँ से। वो डॉक्टर के पास आता है क्योंकि उसे यू पर शक हुआ था। डॉक्टर बोलता है मैंने जो रिपोर्ट बनाई थी वो एकदम सही थी। गुई बोलता है रिपोर्ट लेकर आओ, मुझे ओरिजिनल वाली देखनी है। डॉक्टर यू को कॉल कर कर बोलता है मुझे पैसे चाहिए। यू बोलती है अब तुम्हें और पैसे चाहिए? डॉक्टर बोलता हाँ, क्योंकि अगर वो रिपोर्ट गुई को मिल गई ना तो जियांग फैमिली से तुम्हें बाहर फेंक दिया जाएगा। यू बोलती है तुमने जो मेरे साथ प्यार मोहब्बत किया था उसका क्या? डॉक्टर बोलता वो तो तुम्हारे बॉयफ्रेंड ने कहा था ना, वरना मेरी इतनी हिम्मत का। यू तो पागल हो जाती है, उसने मैनेजर से प्यार किया था और उस चक्कर में वो डॉक्टर को भी मार देती है। जैसे यहाँ लियो आती है, यू उसे बेहोश कर देती है। लियो जब जागती है तो डॉक्टर को देखकर डर जाती है, इवन भागने वाली थी। तभी गुई वहाँ आ जाता है। वाह क्या बात है, तुमने डॉक्टर को भी निपटा दिया ताकि तुम्हारा राज बाहर ना आ जाए। घर आकर ग्रैंडपा बोल रहे होते हैं ये सब लियो ने नहीं किया है। कोई बोलता है पर वहाँ उसके फिंगरप्रिंट्स मिले हैं। ग्रैंडपा अभी भी नहीं मानते। वो डॉक्टर के ऑफिस में जाते हैं, वहाँ उन्हें एविडेंस मिल जाते हैं। वो जा रहे थे अभी यहाँ मैनेजर आकर ग्रैंडपा को निपटाने वाला था। ग्रैंडपा के हाथ में उसकी वॉच आ गई थी। गुई हॉस्पिटल में आकर डॉक्टर से अपने ग्रैंडपा के बारे में पूछता है। डॉक्टर उसे बताता है वो कोमा में चले गए हैं। यहाँ लियो भी आ जाती है, पर गुई को लगा था ये भी लियो ने ही किया होगा। तभी गुई को वॉच मिलती है। वो असिस्टेंट को बोलता है पता लगाओ ये किसकी है। ये सब यू भी देख रही होती है। लियो को पता था ये सब यू का किया धरा है। वो यू के पास आकर बोलती है तुमने ऐसा क्यों किया? यू बोलती है तुम गुई को डिवोर्स दे दो अगर ये सब कुछ रोकना चाहती हो। वो अपने बाल बिखेर कर खुद को चोट लगा लेती है और फिर चिल्लाने लग जाती। लियो सोचती है ये अब क्या ड्रामा चालू कर दिया। तभी यहाँ गुई आ जाता है। यू बोलती है देखो ना लियो क्या बोल रही है, मैंने कुछ भी नहीं किया है, मैं ग्रैंडपा को कैसे हर्ट कर सकती हूँ। गुई तो लियो पर भड़कने लग जाता है, तुम यहाँ क्या कर रही हो, दफा हो जाओ यहाँ से। लियो मैनेजर को बताती है तुम्हारी वॉच गुई के हाथ लग गई है। मैनेजर बोलता है मैं पकड़ा गया तो छोड़ूंगा नहीं तुम्हें भी। तभी लियो आती है, अब उसके पास एविडेंस भी था। लियो बोलती है जाओ जाकर बता दो गुई को, पर वो तुम पर ट्रस्ट नहीं करेगा, अब तो वो तुम्हें देखना भी नहीं चाहता है। तभी यहाँ गुई यू के लिए सूप बना के लाता है और लियो को बोलता है निकल जाओ, मना किया था ना यू से दूर रहना। लियो जा रही होती है तभी उसके बैग में कोई पेन डाल देता है। लियो घर आकर देखती है उसमें रिकॉर्डिंग थी जहाँ मैनेजर और यू बात कर रहे होते हैं डॉक्टर के मरने के बारे में। ये सब यू ने किया था। लियो ये रिकॉर्डिंग ली को दिखाती है। ली बोलता है अगर मैनेजर से हम सच उगलवा लेते हैं तो यू का पर्दाफाश हो जाएगा। लियो मैनेजर के पास आती है। लियो बोलती है सच बताओ, तुम दोनों ने मिलकर डॉक्टर को मारा है ना और ग्रैंडपा को भी मारने की कोशिश की है। मैनेजर तो उसके पैरों में गिर जाता है, मुझे माफ कर देना। तभी गुई वहाँ आ जाता है, अब तुम मैनेजर को परेशान करने भी आ गई क्या? अब तुम ये बोलने वाली होगी ना मैनेजर और यू मिले हुए हैं, इन दोनों ने ही ग्रैंडपा को मारने का ट्राई किया था। लियो बोलती है तुम्हें कैसे पता चला? गुई बोलती है मुझे यू ने बता दिया था, तुम मैनेजर पर ब्लेम डालने वाली हो, सही ना?
लियो बोलती है, मेरे पास एविडेंस भी है। गुई उनको फेंक देता है और बोलता है, मुझे पता है, यू कुछ भी नहीं कर सकती है। मैनेजर लियो के पैरों में पड़ जाता है, मैं तो यू को अपनी बेटी जैसा मानता हूँ, तुम ये क्या कह रही हो? लियो मैनेजर को धक्का देती है, तुम झूठ बोल रही हो ना? कोई लियो को अपने साथ घर लाता है, तुम्हारा ना बहुत ज्यादा हो गया, और उसे रूम में लॉक कर देता है। मैनेजर you के पास आकर बोलता है, आज तो मैं बाल बाल बच गया, वैसे तुम ये सब कुछ मुझे पहले नहीं बता सकती थी। यू बोलती है, कुछ हुआ तो नहीं है ना? वैसे हमें उस बुढ़े ग्रैंडपा का कुछ करना होगा, आज नहीं तो कल वो जग सकता है। यू एक आदमी के साथ ग्रैंडपा के रूम में आ जाती है। वो यू की शर्ट के बटन पकड़ लेते हैं। वो मैन बोलता है, आप जाए यहाँ से, मैं देख लूंगा। वो ग्रैंडपा को इंजेक्शन दे देता है। तब यहाँ लियो आती है, वो उस मैन से टकरा जाती है और वो इंजेक्शन लियो के बैग में गिर जाता है। लियो देखती है ग्रैंडपा की हालत बिल्कुल ठीक नहीं है। ग्रैंडपा के मुंह से यू का नाम निकल जाता है। लियो समझ जाती है ये भी यू ने ही किया है। तभी यहाँ गुई आ जाता है और वो लियो को धक्का दे देता है क्योंकि उसे लग रहा था ये सब भी इसी का किया धरा है। गुई बाहर आकर बोलता है, मैंने तुम्हें घर से बाहर निकलने को मना किया था तो तुम यहाँ क्यों आई हो? लियो बोलती है, मैं ग्रैंडपा से मिलने आई थी, मैंने कुछ भी नहीं किया है। मैं जब जा रही थी तो एक अजनबी लड़का उनके पास से गया था। गुई को लगता है ये झूठ बोल रही है, इसलिए उसे धक्का दे देता है। लियो के बैग से वो इंजेक्शन निकल जाता है। गुई बोलता है, ये क्या है? लियो बोलती है, मुझे नहीं पता। कोई लियो पर गुस्सा करने लग जाता है, तुम ही हो वो जो ग्रैंडपा को हर्ट करना चाहती हो। तभी डॉक्टर आकर बोलता है, हमने बहुत ज्यादा ट्राई किया पर ग्रैंडपा को होश नहीं आया। लियो बोलती है, ग्रैंडपा ने यू का नाम लिया था। यू बोलती है, अब तुम मुझे ब्लेम क्यों कर रही हो, मैं तो हॉस्पिटल में ही नहीं थी। लियो बोलती है, तुम्हारी शर्ट का बटन कहाँ है? लियो बोलती है, कहीं पर गिर गया होगा। लियो बोलती है, नहीं देखो मेरे पास है, ग्रैंडपा के बेड के नीचे से मिला था। लेकिन गुई को लियो की बातों पर यकीन नहीं हो रहा था। तभी नर्स आकर बोलती है, ये बटन आपका है क्या? You smile करने लग जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारांगे बाय बाय।